अक्षय, अगर आप मुझे सुन पा रहे हैं तो मैं चाहूँगी कि आप बताएँ कि लेटेस्ट टेली क्या है, लेटेस्ट डेटा अपडेट करें, क्या है दर्शकों को। अक्षय।
लगातार पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं और जो तस्वीर बनती दिखाई दे रही है, सबसे बड़ा उलटफेर हरियाणा राज्य में होता हुआ दिखाई दे रहा है, जहाँ पर एग्जिट पोल्स के जो अनुमान जाहिर किया गया था कि पूर्ण बहुमत के साथ कांग्रेस सरकार बनाने जा रही है, वो एग्जिट पोल अब पूरी तरह से उलटता दिखाई दे रहा है। यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी बढ़त बनाती दिखाई दे रही है। सबसे पहले ग्राफिक के जरिए हरियाणा की 90 की 90 विधानसभा सीटों का हाल हम अपने दर्शकों तक पहुंचाते हैं कि किस सीट पर कौन सा दल बढ़त बनाता दिखाई दे रहा है। कुल हरियाणा की 90 सीटों की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी फिलहाल 46 सीटों पर बढ़त बनाती दिखाई दे रही है, यानी स्पष्ट बहुमत की तरफ बढ़ती दिखाई दे रही है, जबकि आईएनसी यानी कि कांग्रेस सैंतीस सीटों पर बढ़त बनाती दिखाई दे रही है। आईएनएलडी की बात करें तो दो सीटों पर आईएनएलडी यहाँ पर बढ़त बनाती दिखाई दे रही है, जबकि अन्य पाँच सीटों पर रुझानों में बढ़त बना रहे हैं। ये रुझान है, अभी कई राउंड की काउंटिंग बाकी है और बड़ा दिलचस्प उतार चढ़ाव हरियाणा में देखने को मिला है, जहाँ पर 90 की 90 विधानसभा सीटों के जो रुझान अब तक सामने आए हैं वो एक बड़े उलटफेर की तरफ इशारा करते दिखाई दे रहे हैं। मौजूदा वक्त में 46 सीटों पर बढ़त बनाती भारतीय जनता पार्टी दिखाई दे रही है, यानी पूर्ण बहुमत की तरफ बढ़ती दिखाई दे रही है मौजूदा वक्त में। अगर ये रुझान नतीजों में तब्दील होते हैं तो आईएनएलडी के हिस्से में काफी देर से दो सीटों पर बढ़त बनती दिखाई दे रही है, वो आंकड़ा वहीं पर टिका हुआ है। जबकि अन्य की बात करें तो पाँच सीटों पर निर्दलीय उम्मीदवार बढ़त बनाते दिखाई दे रहे हैं। ये हरियाणा की तस्वीर है। उधर जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ पर भी मुकाबला काफी दिलचस्प होता दिखाई दे रहा है। जम्मू कश्मीर में भी 90 विधानसभा सीटें आती हैं, जहाँ पर 28 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी तो एनसी गठबंधन 48 सीटों पर लीड लेता दिखाई दे रहा है, यानी यहाँ पर तस्वीर एग्जिट पोल वाली ही कुछ नजर आ रही है। हालाँकि पीडीपी जिसको लेकर अनुमान एग्जिट पोल में भी जाहिर किया गया था कि चार से सात सीटों तक उसकी झोली में जा सकती है, चार सीटों पर पीडीपी बढ़त बनाती दिखाई दे रही है, जबकि अन्य दस सीटों पर बढ़त बनाते दिखाई दे रहे हैं। जम्मू कश्मीर की 90 की 90 विधानसभा सीटों का जो रुझान सामने है वहाँ पर मुकाबला काफी दिलचस्प दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर जो आंकड़े अभी दिखाई दे रहे हैं, रुझान जो सामने आए हैं, अगर वो नतीजों में तब्दील होते हैं तो वहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस की गठबंधन की सरकार बनती दिखाई दे रही है। अगर ये रुझान नतीजों में तब्दील होते हैं तो 28, 48 और पीडीपी चार और अन्य के हिस्से में 10 सीटें दिखाई दे रही हैं। ये जम्मू कश्मीर के आंकड़े आपको दिखाई दे रहे हैं, आपको हम दिखा रहे हैं। हालाँकि पाँच सीटों की बात करें जिसको लेकर जबरदस्त घमासान भी देखने को मिल रहा है, जो उपराज्यपाल की तरफ से पाँच नामित जो एमएलए होंगे उन, उनका मनोनयन उपराज्यपाल की तरफ से होगा, उसको लेकर क्या कुछ पिक्चर बनती है ये तो अपनी जगह है, लेकिन जो रुझान सामने आ रहे हैं वो रुझान अपने दर्शकों तक लगातार पहुँचा रहे हैं। और नवजोत, जो सबसे बड़े उलटफेर की बात हम लगातार कर रहे हैं, जो शुरुआती दौर में कांग्रेस प्रचंड बहुमत की तरफ बढ़ती दिखाई दे रही थी, वहां पर कांग्रेसी खेमे में अब मायूसी छाती दिखाई दे रही है। एआईसीसी दफ्तर की तस्वीरें हम नवजोत दिखा रहे थे, जहां पर सुबह से मिठाइयां बंटने का सिलसिला शुरू हो चुका था। आतिशबाजी के जरिए अपनी खुशी का इजहार कार्यकर्ताओं की तरफ से जाहिर किया जा रहा था, लेकिन एक बड़ा उलटफेर जिस तरीके से अब देखने को मिल रहा है, ये उलटफेर कांग्रेसी खेमे में मायूसी लेकर आता दिखाई दे रहा है। भूपेंद्र सिंह हुड्डा साहब की प्रतिक्रिया भी अभी कुछ देर पहले सुना रहे थे, उनके चेहरे पर तनाव तो देखने को मिल रहा था, लेकिन उम्मीदें उनकी अभी बरकरार हैं कि पूर्ण बहुमत की कांग्रेस सरकार हरियाणा में बनाने जा रही है। और जो नंबर्स हम लगातार दिखा रहे हैं, सैंतालीस सीटों पर भारतीय जनता पार्टी लीड लेती दिखाई दे रही है, छत्तीस सीटों पर आईएनसी यानी कि इंडियन नेशनल कांग्रेस बढ़त लेती दिखाई दे रही है। जेजेपी का खाता खुलता दिखाई नहीं दे रहा है, जो 2019 के चुनाव में किंग मेकर साबित हुई थी। 10 सीटें जेजेपी ने जीती थी पिछले चुनाव में, लेकिन इस बार जेजेपी का खाता खुलता दिखाई नहीं दे रहा है। यानी जो कहा जा रहा था कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच में हरियाणा में इस बार कांटे की टक्कर देखने को मिलेगी, कुछ वही स्थिति, लेकिन एक बड़ा उलटफेर यहां पर होता दिखाई दे रहा है हरियाणा में। अगर मौजूदा वक्त की बात करें, जो रुझान सामने है, अगर ये रुझान नतीजों में तब्दील होते हैं तो एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बहुमत की बनती दिखाई दे रही है। पिछली बार बीजेपी को जेजेपी का साथ लेना पड़ा था, लेकिन जो मौजूदा रुझान सामने है, कभी 46 पर आकर टिक जाते हैं, कभी सैंतालीस सीटों पर यह आंकड़ा बढ़ रहा है। यानी जो उतार चढ़ाव है, कभी एक दो सीटों पर बढ़त बनती दिखाई देती है, कभी कांग्रेस की गिनती बढ़ती दिखाई देती है। तो ये जो स्थिति दिखाई दे रही है, ये साफ इशारा कर रही है कि हरियाणा में एक बड़ा उलटफेर होता दिखाई दे रहा है। तो उधर जम्मू कश्मीर में एग्जिट पोल्स के जो अनुमान जाहिर किए गए थे, वो उसी दिशा में बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। नवजोत।